नमस्कार दोस्तों, मैं आप लोगों को सोना बनाने का ऐसा प्रयोग बताने जा रहा हूं जिसको सुनकर आप लोग हैरान हो जाओगे। जी हाँ दोस्तों, यह एक ऐसा प्रयोग है जो कि दोस्तों अपने आप में बहुत ही ज़्यादा दिव्य है तथा अद्भुत है। यह प्रयोग प्राचीन काल में बहुत ज़्यादा किया जाता था। उस काल में सोने की कोई कमी नहीं थी, क्योंकि दोस्तों जो प्राचीन काल था उस काल में सोना बनाने की विद्या अपने चरम पर थी और लोग अपने मन के मुताबिक जितना चाहे उतना सोना बनाते थे। क्योंकि दोस्तों सोना जो धातु होता है बहुत ही ज्यादा हमारे शरीर के लिए फायदेमंद होता है। और तो और दोस्तों इससे सोने के रथ तथा सोने के मंदिर एवं सोने के कई प्रकार के आभूषण तथा सोने के अनेकों वस्तुएं बनाई जाती थीं, जो कि दोस्तों उस समय के प्राचीन भारत में, जो कि भारत को एक धनी देश सिद्ध करने में बहुत बड़ी भूमिका निभाता था। दोस्तों एक चीज आप लोगों को सुनकर हैरानी होगी कि हमारे देश में, जी हाँ दोस्तों, हमारे देश में प्राचीन काल में इतना सोना बनाया जाता था कि दोस्तों आप लोग सोच नहीं सकते। और उस काल में सोने की खान होते हुए भी हमारे जो हमारे जो पूर्वज थे, जो हमारे विद्वान लोग थे, जो हमारे महापुरुष लोग थे, वो लोग कतई भी प्रकृति के साथ छेड़छाड़ नहीं करते थे। कहने का मतलब है वो लोग सोने की खानों को ज्यादा दूरी तक धरती के अंदर नहीं खोदते थे, जिससे कि धरती के अंदर ज्यादा होल हो जाए और धरती का संतुलन खराब हो। इसलिए दोस्तों उस काल में वनस्पतियों से सोना बनाने का एक दिव्य एवं अद्भुत विद्या थी, जो कि अपने आप में हैरान कर देने वाली थी। दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में सोना बनाने का ऐसा प्रयोग बताऊंगा जिसको सुनकर के आप लोग जो है अपने दांतों तले उंगली दबा लेंगे। जी हाँ दोस्तों, लेकिन दोस्तों यह प्रयोग इतना आसान नहीं है, क्योंकि दोस्तों सोना बनाना कोई बच्चों का खेल नहीं है। सोना बनाने के लिए हमें अच्छे से इस स्वर्ण तंत्रम नामक ग्रंथ की अध्ययन करना पड़ेगा और दोस्तों हमें आयुर्वेद की अच्छे से जानकारी रखनी पड़ेगी। साथ ही साथ दोस्तों आपको दूसरी धातुओं के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए, तभी आप लोग सोना बनाना आसानी से सीख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं sona banane ka prachin prayog। अगर आप लोग इस प्रयोग को करने में सफल हो जाते हैं, अगर आप लोग सही से इस क्रिया में निपुण हो जाते हैं, तो दोस्तों निश्चित ही आप लोग अपने मन के मुताबिक जितना चाहो उतना सोना बना सकते हो। दोस्तों यह ज्ञान बिना गुरु के, जी हाँ दोस्तों, यह ज्ञान बिना गुरु के, बिना किसी विशेषज्ञ के, बिना किसी विद्वान के कोई भी व्यक्ति आसानी से नहीं कर सकता, क्योंकि दोस्तों यह प्रयोग बेहद ही कठिन है और बहुत ही शक्तिशाली और प्रभावशाली उपाय है।
तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं प्राचीन काल का sona banane ka prayog. लेकिन दोस्तों इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो कि एकदम निःशुल्क है, तथा घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए, क्योंकि हम अपने चैनल के माध्यम से इसी तरह की रहस्यमय जानकारियां लाते रहते हैं जो आपके ज्ञान में वृद्धि करता है। और वीडियो को भी लाइक कर लीजिए। दोस्तों बहुत सारे ऐसे हमारे भाई बंधु हैं जो हमसे कहते हैं कि भैया जब भी आप अपने चैनल पर वीडियो डालते हैं तो हमें उसका संकेत प्राप्त नहीं होता है, अर्थात जब भी मैं वीडियो कोई डालता हूं आपको उसका नोटिफिकेशन नहीं प्राप्त होता है। तो दोस्तों आप सभी से अनुरोध है कि दोस्तों आप लोग सही प्रकार से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दोस्तों सही प्रकार से दबाइएगा। जी हाँ, क्योंकि, क्योंकि जब तक आप घंटी को सही प्रकार से दबाकर नहीं रखेंगे तब तक दोस्तों जब भी मैं कोई वीडियो बनाता हूं तब तक आपको उसका संकेत प्राप्त नहीं हो पाएगा और आप लोग हमारे ज्ञान से, हमारे रहस्यमय जानकारी से वंचित रह जाओगे। तो इसलिए दोस्तों सही प्रकार से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी सही प्रकार से दबा लीजिए, क्योंकि दोस्तों जो घंटी का जो पहला ऑप्शन होता है उसी का ही चुनाव करें। इससे दोस्तों क्या होगा कि आपको जब भी किसी भी तथ्य की जानकारी चाहिए होगी तो दोस्तों जब भी हम अपने यूट्यूब, अपने यूट्यूब पे अपनी वीडियो डालेंगे तो उसका संकेत आपको प्राप्त हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए अब हम बताते हैं sona banane ka अद्भुत प्रयोग। दोस्तों यह प्रयोग वास्तव में बहुत दिव्य है। अगर कोई व्यक्ति अगर इसमें कड़ी मेहनत और तप करता है तो दोस्तों अगर वो है व्यक्ति अच्छे से मेहनत कर ले जाता है और उसके भाग्य ने साथ दे दिया तो दोस्तों उसे sona बनाने से कोई नहीं रोक सकता। जी हाँ दोस्तों, कई लोगों को ये चीजें मजाक लग रही होंगी कि मैं कैसी बहकी बहकी बातें कर रहा हूँ और जो है वनस्पति तथा धातुओं के मिश्रण से sona कैसे बन सकता है। तो दोस्तों ऐसा है कि दोस्तों जिसकी जितनी बुद्धि होती है वो उतना ही सोचता है, क्योंकि दोस्तों ज्ञान की कोई सीमा नहीं होती है, ज्ञान अनंत होता है। और इस धरती पर तरह-तरह का ज्ञान है, तरह-तरह की विद्याएं रहस्यमयी हैं जिसको हर कोई नहीं समझ सकता। तो दोस्तों इसके लिए आपको जो sona बनाने के ग्रंथ हैं, जो दूसरे आयुर्वेदिक ग्रंथ हैं, जो दूसरे रासायनिक शास्त्र के जो ग्रंथ हैं तथा जो धातुओं को शुद्ध करने की जो ग्रंथ हैं, जब तक आप उनको अध्ययन सही से नहीं कर पाएंगे तब तक दोस्तों आपके लिए sona बनाना मुश्किल रहेगा। दोस्तों अगर कोई व्यक्ति sona बना ले जाता है और इस विद्या में कुशल हो जाता है तो दोस्तों निश्चित ही वह अपने मन के मुताबिक जितना चाहे उतना सोना बना सकता है और उसे करोड़पति होने से कोई नहीं रोक सकता। क्योंकि दोस्तों इसके लिए बहुत समय की आवश्यकता होती है, क्योंकि इसको बनाने के लिए कड़ी तप करने की आवश्यकता है। दोस्तों बहुत सारे लोगों ने सोना बनाने की जो यह प्रयोग है उस पर जो है सफलता भी प्राप्त करी है, किंतु वो लोग डर की वजह से कि इस विद्या का गलत प्रयोग ना हो, उन्होंने यह विद्या जो है गुप्त ही रखी। क्योंकि दोस्तों यह विद्या गुरु शिष्य परंपरा के तहत प्राप्त की जाती थी, इसी कारण दोस्तों इस विद्या को बहुत ही गुप्त रखा गया है। आज भी भारत में कई लोग सोना बनाने की विद्या जानते हैं और अपनी गरीबी को दूर करते हैं। और दोस्तों आप भी चाहे तो कड़ी मेहनत करके इस क्षेत्र में जो है दोस्तों महारत हासिल कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए तो ध्यान रखिएगा दोस्तों कि ज्यादा लालच मत करिएगा, बड़े ही सावधानी से इस क्रिया को करिएगा। तो दोस्तों सोना बनाने के लिए सबसे पहले आपको जो सामग्री चाहिए वो इस प्रकार से है कि दोस्तों सबसे पहले आपको सत्यानाशी का पौधा चाहिए। जी हाँ दोस्तों, सत्यानाशी का पौधा आपने इसके बारे में जरूर सुना होगा, और अगर आपने नहीं सुना होगा तो दोस्तों आज आप हमसे सुन रहे होंगे। दोस्तों यह पौधा अपने आप में बहुत अद्भुत है। सत्यानाशी का पौधा वास्तव में दोस्तों एक दिव्य और अद्भुत शक्ति वाला पौधा है। दोस्तों यह पौधा दोस्तों तीन से चार फीट ऊंचा होता है तथा दो फीट का भी होता है। दोस्तों यह किसी भी राज्य की भौगोलिक परिस्थिति के अनुसार जो है इसकी जो ऊंचाई है वो डिपेंड करती है। तो दोस्तों आपको इस पौधे की, जी हाँ दोस्तों, आपको इस पौधे का दूध प्राप्त करना है। और कई लोग सोचेंगे कि अब इसका दूध निकालना कैसे है। दोस्तों मैंने अपनी वीडियो पार्ट वन में बताया था, जिसमें मैंने आपको जानकारी दी थी कि सत्यानाशी के दूध से sona kaise banta hai. तो दोस्तों यह उसी वीडियो का पार्ट टू है, जिसमें मैं आपको सत्यानाशी के पौधे से दूध निकालना बताऊंगा और सत्यानाशी के पौधे से सोना बनाने की पूरी की पूरी विद्या बताऊंगा सही से, जो कि प्राचीन काल में प्रयोग की जाती थी। तो दोस्तों इसलिए इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा, अन्यथा कुछ समझ में नहीं आएगा दोस्तों। क्योंकि दोस्तों जो भी मैं जानकारी देता हूं विस्तार पूर्वक देता हूं, ताकि आप लोगों के मन में कोई सवाल या भ्रम ना रहे, इसलिए मेरी वीडियो लंबी हो जाती है थोड़ी। तो दोस्तों इसलिए दोस्तों थोड़ी धैर्य बना रखें, आपको संपूर्ण जानकारी दी जाएगी और आप सही से सोना बनाने की जानकारी को जान पाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको सत्यानाशी का पौधा खोजना है। और दोस्तों सत्यानाशी का पौधा आपको मेरी वीडियो में दिख रहा होगा कि सत्यानाशी का पौधा कैसा दिखता है। इसका पौधा दोस्तों जो है हरा होता है, दो से तीन फीट, चार फीट और पांच फीट तक का होता है, ठीक है। और दोस्तों इसके फूल जो है पीले रंग के होते हैं। जी हाँ, इसके फूल पीले रंग के होते हैं और इसके पत्तों में कांटे होते हैं। और दोस्तों इस पौधे से पीला दूध निकलता है और इसमें पीला फूल होता है। दोस्तों आपको इस सत्यानाशी के पौधे का पीला दूध प्राप्त करना है। कैसे प्राप्त करना है कि दोस्तों आपको अपने पास कोई पात्र रखना है। जब भी आप एक पत्ता तोड़ेंगे ना तो दोस्तों वहां से कुछ दूध निकलेगा इसका। जी हाँ दोस्तों, तीन से चार बूंदा इसका दूध निकलेगा। तो दोस्तों ऐसे ही आपको जहां से भी इस पौधे में से पत्ती तोड़ोगे या इस पौधे का कोई भी अंग तोड़ोगे तो वहां से दूध टपकना चालू हो जाएगा। तो दोस्तों वहां पर दोस्तों जो है आपको उस कटोरी या, या फिर उस पात्र को लगा लेना है और आपको जो है तीन से चार चार बूंदा कर करके उस पौधे का सारा दूध जो है आपको निकाल लेना है। जैसे तोड़ेंगे पत्ते को तो दूध, दूध टपकेगा और जैसे ही वहां से जहां से आपने पत्ता तोड़ा है जितना उस हिस्से में दूध होगा वो आपके पात्र में या कटोरी में आ जाएगा। फिर इसके बाद आपको अगला पत्ता तोड़ना है। इसी तरह दोस्तों आपको यह क्रिया करती रहनी है और इसी क्रिया के द्वारा आप जो है दोस्तों पचास ग्राम से सौ ग्राम तक दूध इकट्ठा कर सकते हैं। किसका? सत्यानाशी पौधे का। और दोस्तों आपको क्या करना है कि जब आप सत्यानाशी के पौधे का पचास ग्राम दूध इकट्ठा कर लेंगे, इसको साइड में रख दीजिए। अब दोस्तों आपको क्या करना है, जो दूसरी सामग्री है वो दूसरी सामग्री आपको चाहिए लाल। जी हाँ दोस्तों, आपको चाहिए लाल थूहर। जी हाँ दोस्तों, लाल थूहर का पौधा चाहिए। दोस्तों यह पौधा काफी बड़ा होता है और लाल थूहर का पौधा एक पेड़ के जैसा बड़ा होता है। दोस्तों यह यह पेड़ जो है, यह पौधा जो है दोस्तों कम से कम जो है आप ये समझ लीजिए आठ से नौ फीट का तथा दस फीट तक का होता है। और इसमें दोस्तों कांटे होते हैं, इसमें पत्ते भी होते हैं। और दोस्तों ये जो थूहर होता है ये थोड़ा हटके होता है। और दोस्तों इसमें भी जो है लाल दूध निकलता है। जो लाल थूहर होता है, लाल थूहर के पौधे से जो है लाल दूध निकलता है। तो दोस्तों आपको लाल थूहर के पौधे का भी जो है पचास ग्राम दूध निकाल लेना है। जहां जहां से भी आप इसके तने को तोड़ेंगे वहां से दूध निकलेगा। उस तने को तोड़ करके कुछ वहां पर कटोरी लगा करके दूध को इकट्ठा करिए। फिर दूसरे टहनी से इसके पत्ते को या इसके टहनी को तोड़िए, वहां से दूध निकलेगा। ऐसे आप दूध इकट्ठा कर सकते हैं इस क्रिया के द्वारा। फिर दोस्तों आपके पास 50 ग्राम सत्यानाशी के पौधे का दूध और जो है 50 ग्राम लाल थूहर के पौधे का लाल दूध और इस इन दोनों को जो है रख लेना है। अब दोस्तों आपको चाहिए शुद्ध तांबा। आपको शुद्ध तांबा धातु चाहिए। शुद्ध तांबा धातु दोस्तों आपको मार्केट में बहुत कम मिलेगा। दोस्तों जो कीमियागिरी का काम करता हो, जो दोस्तों धातुओं का काम करता हो, जो लोहा, तांबा, टीन, सोना, चांदी का काम करता हो दोस्तों, उसके पास जाइए और उससे आप जो है शुद्ध तांबे का प्रबंध कीजिए। अगर दोस्तों आपको शुद्ध तांबा चाहिए तो दोस्तों आप किसी अच्छे भरोसेमंद व्यक्ति से ही लीजिएगा, तभी आप, तभी यह जो है तांबा काम करेगा। क्योंकि दोस्तों सोना बनाने के लिए आपको शुद्ध तांबा चाहिए होता है। जो मार्केट में जो तांबा मिलता है वो शुद्ध नहीं होता है, वो मिलावटी तांबा होता है। उसको शुद्ध करना पड़ता है क्योंकि उसमें दूसरे भी उसमें केमिकल होते हैं, दूसरे भी उसमें तत्व होते हैं जो कि सोना बनाने से जो है बाधक होते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि शुद्ध शुद्ध तांबा धातु प्राप्त करना है। अगर दोस्तों आप लोग शुद्ध शुद्ध करना सीखना चाहते हैं शुद्ध तांबे को, तो दोस्तों अगली वीडियो का मेरे इंतजार करिएगा। दोस्तों आपको शुद्ध तांबा धातु चाहिए और शुद्ध तांबा धातु को कूट करके चूर्ण बना लीजिए और जब शुद्ध तांबा धातु चूर्ण बन जाएगा तब दोस्तों आपको क्या करना है कि जो आपने सत्यानाशी के पौधे का 50 ग्राम जो जो पीला दूध निकाला है उसमें दोस्तों आपको खरल में डाल करके अच्छे से मिला करके घोटाई करनी है और घोटाई करने के बाद दोस्तों इसको सुखाना है। जब अच्छे से मिल जाए और जब सूख जाएगा फिर यही क्रिया दोस्तों आपको थूहर के लाल दूध में भी जो है उसी उसी को जो आपने जो आपने तांबा लिया था, जो आपने 50 ग्राम के आसपास जो तांबा धातु लिया था, जो आपने वह तांबा लिया था आवश्यकता अनुसार जिसका आपने चूर्ण बनाया था, जिसको आपने सत्यानाशी के दूध में जो है घोट करके खरल में डाल करके घोट करके जिसको आपने सुखाया था, उसी सूखे हुए तांबे धातु के चूर्ण को आपको आपको थूहर थूहर औषधि के लाल दूध में भिगो करके घोटना है, फिर इसको भी सुखाना है। ठीक है, जब ये सूख जाए इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको फिर से, जी हाँ दोस्तों, आपको फिर से आपको फिर से थूहर थूहर पौधे का दूध चाहिए लाल रंग का, और सत्यानाशी के पौधे का जो है पीला दूध चाहिए 50 ग्राम। इन दोनों को अलग अलग रख दीजिए। अब दोस्तों जो आपने इन दोनों के दूध में पहले सुखाया था, इस तांबे को लाइए और इसको जो है भट्टी में पिघलाइए। इसको जब जब ये पिघल जाए तब दोस्तों आपको इसको जो है आपको इसको जो है सत्यानाशी के दूध में इसको जो है बुझाना है। फिर दोस्तों इसके बाद दोस्तों फिर आपको जो है दोबारा से इसको जब ये ठंडा हो जाए फिर दोबारा इसको गर्म करना है और फिर दोस्तों आपको इसको जो है लाल लाल थूहर के दूध में जो है और इसको जो है दोस्तों बुझाना है। दोस्तों यही क्रिया दोस्तों दोनों दूध में लगातार सात बार करनी है। ठीक है दोस्तों, यह क्रिया सात बार करनी है। ऐसा करने से आप देखेंगे कि दोस्तों जो तांबा है वह शुद्ध, जी हाँ दोस्तों, जो तांबा है शुद्ध सोने में तब्दील हो जाएगा। यह क्रिया दोस्तों अपने आप में बहुत ही अद्भुत है। और दोस्तों आप देखेंगे कि दोस्तों जो तांबा है वह शुद्ध शुद्ध सोने में तब्दील हो जाएगा, शुद्ध सोना बन जाएगा। और दोस्तों जब आप इस क्रिया में जब निपुण हो जाएंगे तो दोस्तों आपको भी लगेगा कि हाँ कि कि सोना हमने बना लिया। दोस्तों ये थी सोना बनाने की विद्या। अगर पसंद आए तो दोस्तों इस जानी को इस, इस जानकारी को शेयर करिएगा। धन्यवाद।